सोलर बादल वाले दिनों में या फिर कोहरे के समय बिजली नहीं बनाता है। यही कारण है कि जो लोग सोलर सिस्टम लगवाते हैं, उन लोगों को रात के दौरान बैकअप के लिए बैटरी बैंक का प्रयोग करना पड़ता है। बैटरियों के प्रयोग होने के कारण सोलर सिस्टम की लागत भी अधिक हो जाती है। साथ ही आपको हर पाँच साल बाद बैटरी में इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ता है। यही कारण है कि वर्तमान समय में विंड एनर्जी की लोकप्रियता काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक किलोवाट के एक ऐसे विंड एनर्जी सिस्टम के बारे में, जो कि सोलर से लगभग आधी कीमत में उपलब्ध है। नमस्कार solarology में आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि हम यहाँ सोलर और तकनीक से जुड़ी ऐसी ही नई जानकारी लेकर आते रहते हैं। दोस्तों, हमारे देश में पहले से ही सुजलॉन एनर्जी जैसी कई कंपनियाँ विंड एनर्जी के क्षेत्र में बड़े स्तर पर कार्य कर रही हैं और मेगावाट स्तर के विंड एनर्जी पावर प्लांट लगाकर सरकार को बिजली बेच रही हैं। लेकिन अब भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में ऐसी विंड टर्बाइन का निर्माण तेजी से हो रहा है, जिन्हें आम लोग अपने घरों में अपनी छत पर लगा सकें और उससे बिजली बना सकें। कुल मिलाकर जल्द ही वह समय आने वाला है, जैसे आजकल कई घरों की छतों पर सोलर पैनल दिखते हैं, वैसे ही घरों की छत पर आपको विंड टर्बाइन भी दिखाई देने लगेंगी। अगर आप भी अपने घर के लिए एक अच्छी विंड टर्बाइन की तलाश कर रहे हैं तो आज आपकी तलाश पूरी होने वाली है। दरअसल हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसी विंड टर्बाइन के बारे में जिससे आप एक किलोवाट के सोलर सिस्टम से भी कम कीमत पर खरीद सकते हैं। इतना ही नहीं, यह विंड टर्बाइन दिन हो या रात या फिर कोहरा और बरसात जैसा खराब मौसम, आपको लगातार बिजली की सप्लाई देने में सक्षम है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि एक किलोवाट सोलर सिस्टम की कीमत पचहत्तर से अस्सी हजार रुपए तक पड़ती है। इसी के साथ यदि आप ऑन ग्रिड यानी बिना बैटरी का सोलर सिस्टम भी लगाते हैं, फिर भी आपको साठ से सत्तर हजार रुपए प्रति किलोवाट की लागत लगानी पड़ती है। लेकिन ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम के साथ सबसे बड़ी समस्या यह है कि यह सोलर सिस्टम तभी काम करता है जब धूप और ग्रिड दोनों उपलब्ध हों, यानी अगर लाइट चली जाती है तो भले ही धूप खिली हो, लेकिन यह सोलर सिस्टम काम नहीं करता। ऐसे में एक किलोवाट के कनेक्शन के लिए ज्यादातर लोगों को ऑफ ग्रिड यानी बैटरी वाला सोलर सिस्टम ही लगवाना पड़ता है, जिसकी कीमत अस्सी हजार रुपए के आसपास पड़ती है। आज जिस विंड टर्बाइन के बारे में आपको बताने जा रहे हैं, एक किलोवाट की विंड टर्बाइन आपको भारतीय रुपए के अनुसार छप्पन हजार पाँच सौ तिरासी रुपए में मिल जाती है। जाहिर सी बात है, एक किलोवाट सोलर की अपेक्षा एक किलोवाट की विंड टर्बाइन काफी सस्ती है। दोस्तों, विंड टर्बाइन की जिस मॉडल के बारे में आज हम आपको बता रहे हैं, उस विंड टर्बाइन को काम शुरू करने के लिए महज दो मीटर सेकंड की हवा भी पर्याप्त है, यानी इतनी हवा में भी यह विंड टर्बाइन बिजली बनाना शुरू कर देती है। एक किलोवाट की विंड टर्बाइन वजन के मामले में भी बहुत अधिक भारी नहीं है, इसका वजन सिर्फ छप्पन किलोग्राम है। इस विंड टर्बाइन में तीन ब्लेड होते हैं। सुरक्षा के मामले में भी यह विंड टर्बाइन बहुत मजबूत है और 40 मीटर पर सेकंड तक की हवा को बड़ी ही आसानी से बर्दाश्त कर सकती है। अगर आप इस विंड टर्बाइन के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं या फिर इसे खरीदना चाहते हैं तो गूगल पर जाकर Majestic India dot in website को सर्च करें और वहां पर जाकर उस वेबसाइट पर आप एक किलोवाट विंड टर्बाइन को परचेज करने के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो वहां से परचेज भी कर सकते हैं। आशा है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। सोलर और तकनीक से जुड़ी नई जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।